श्रीनाथ जी गुरु जी को अलख आदेश, माँ भगवती को अलख आदेश, रांची वाले भैरव बाबा को अलख आदेश, आप सभी को आदेश आदेश। आज हमारे एक शिष्य से वार्तालाप हो रही थी और उन्होंने कहा कि हम आध्यात्मिक जीवन में इतने आगे बढ़ गए हैं, परंतु ये समझ में नहीं आ रहा कि हम माया में फंस चुके हैं या फिर माया को हम सुलझाना नहीं चाहते। तो हमने उनको बताया कि जब माया को समझने का समय आएगा तब आप माया को सुलझा लोगे। साधकों के जीवन में बड़ी समस्या होती है। एक आम व्यक्ति जो होता है वो सुबह उठता है और एक पक्षी की तरह दाने की खोज में निकलता है और रात में दाना लेके घर में आ जाता है। उसकी जो समस्या होती है वो उस घर के प्रांगण में समाप्त हो जाती है। लेकिन एक साधक जो होता है ना, उसके जीवन में बहुत सारी परेशानियां होती हैं। एक तो जीवन आर्जन जो होता है वो उसको करना पड़ता है, साथ में जो आध्यात्मिक चेतना है उसकी जो भूख है उसको भी मिटाना उसका एक कर्तव्य बनता है। और जब वो उसको मिटाने लगता है तो जो हमारे साथ है उनको तो हम पकड़ के रखते हैं कि आप परिवार नहीं छोड़ सकते, आप मायावादी जीवन नहीं छोड़ सकते और साथ में आध्यात्म को भी करते रहना है। तो कुछ मंत्र है जो कि साधकों को करते रहना चाहिए। भगवती देवी दुर्गा का नवरात्र चल रहा है, कल जो है गृहस्थों का नवमी होगा, जो तांत्रिक पद्धति से करेंगे, आज रात्रि में उनके लिए नवमी हो जाएगी। लेकिन ये ऐसे भी किसी भी नवरात्र, चारों नवरात्र में आप कर सकते हैं। और अगर नवरात्र में नहीं भी कर रहे हैं तो अमावस्या या पूर्णिमा के दिन इस साधना को आप लोग कर सकते हैं। तीन प्रकार के मंत्र मैं दे रहा हूँ। एक तो वो है कि अगर आप हमेशा चिंतित रहते हैं किसी भी कारण से, आध्यात्मिक कारण का चिंतन हो, सामाजिक कारण का चिंतन हो, व्यापार के कारण का चिंतन हो, पारिवारिक कारण का चिंतन हो, और चिंतन ऐसा कि आपको भी पता है कि चिंतन से जो है कुछ होना नहीं है, तो प्रसन्नता के लिए क्या करें, ठीक है। दूसरा थोड़ा हायर स्टेज का मंत्र है, वो है स्वर्ग और मुक्ति की प्राप्ति के लिए, कि जो साधक है उसका अंतिम लक्ष्य क्या है कि ये जो प्रलय और उसके बाद जो सृष्टि की रचना हो रही है उससे कैसे बचा जाए।
ठीक है ना। तो वो एक मंत्र है। और तीसरा है मोक्ष प्राप्त कैसे करें, ये भी इंटरलिंक्ड है। मोक्ष मतलब अंत, फिर प्रलय आए, ब्रह्मांड पुनः बनता रहे, चार युग आए, चार, चार हजार वर्ष देवताओं का जाए, कोई अंतर नहीं पड़ता। आप जो है शांत नारायण के साथ बैठ, महादेव के साथ बैठ करके लीला देखते रहो, ठीक है। तो ये तीन मंत्र बड़े काम के हैं। मैं आपको बताऊं कि जो पहले युगों में जब बातचीत होती थी तो हम जितना लंबा बात कर रहे हैं इतना लंबा होता नहीं था, वो सिर्फ बीज अक्षरों में बात होता था और लोग समझ जाते थे। इसीलिए मंत्र जो सबसे प्रभावी होते हैं वो बीज अक्षर के होते हैं। कल अगर आप इसको शुरू कर रहे हैं या किसी भी दिन शुरू कर रहे हैं तो इसके लिए कलश की स्थापना कर लेंगे हम लोग, ठीक है। एक कलश की स्थापना में आपको क्या लगेगा, आपको थोड़ा सा पीला चावल रंग करके भगवती के सामने रख लेना है। जो पूजा स्थान है वहीं पर दाहिनी ओर, मतलब आपके दाहिनी ओर भगवती के बाएं ओर जो है ये आप थोड़ा सा चावल रखेंगे, उसके ऊपर मिट्टी का एक आ, कलश रखेंगे, उस पर लाल शालूक का कपड़ा बांधेंगे और उस पर पांच टीका लगाएंगे, ठीक है। उसमें फिर गंगा जल डालेंगे, गंगा जल के ऊपर डा, जल डालेंगे। इसमें दो तरफ के पंडितों में मत होता है, मतभेद होता है। एक का कहना है कि गंगा जल में ही सारा जल मिलता है इसलिए गंगा जल पहले डालेंगे, और एक का कहना होता है कि जल में गंगा जल डालने से जल शुद्ध हो जाता है, ठीक है। तो इसमें नहीं पड़ता है। हमारा सिद्धांत है कि भाई गंगा जल में आप जल डालेंगे। एक बार आपने गंगा जल में जल डाल लिया, उसमें सुपारी डालेंगे पांच की संख्या में, एक पान डालेंगे, ठीक है। कलश में डालने के लिए पूजा दुकान में कुछ सामग्री मिलती हैं जिसको पंच औषधि कहते हैं, तो वो पंच औषधि आप इसमें डाल देंगे, ठीक। उसके बाद जो है आम का पांच पल्लव डालेंगे, फिर इसके ऊपर एक नारियल डालेंगे, नारियल के ऊपर भी लाल कपड़ा जो है बना होना चाहिए। तो ये कलश रूप में भगवती स्थापित हो गई, ठीक। उसके बाद घी का दीपक जलाएंगे, सुंदर खुशबूदार धूप जलाएंगे। अच्छा, कोई भी धूप हो उसका कोई वर्णन नहीं है, लेकिन धूप दीप नवेद तीन चीज एक साथ होता है। और अच्छा नवेद चढ़ाएंगे, फल चढ़ा देना सबसे शुद्ध होता है, या जो ड्राई फ्रूट होता है उसको चढ़ा देना वो भी शुद्ध होता है। मिठाइयों से थोड़ा परहेज करेंगे, ठीक है। और उसके बाद भगवती के जो भी मूर्ति है, जो भी आपके पास फोटो है, रक्त चंदन घिस करके उसके बाद भगवती को उसका जो है हम लोग तिलक करेंगे। ऐसा करने से क्या होगा, पंच पूजा पूर्ण हो जाएगा। तो आपने धूप गंध, धूप दे दिया, दीप दे दिया, गंध मतलब कि वो जो आपने रक्त चंदन लगाया वो हो गया, साथ में आपने फल दे दिया और एक फूल बचता है वो माँ को पुष्प रूप में कलश पर भी अर्पित करेंगे और जो आपका फोटो है या मूर्ति है उस पर भी अर्पित करेंगे, लेकिन कलश पर अर्पित करना ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि कलश कलश पे ही प्राण होते हैं।
इतना करने के बाद जिनको जीवन में लगता है दुख है, वो खुश नहीं हो पा रहे हैं, वो इस मंत्र का जाप करें। मैं सारे मंत्रों को तीन तीन बार बोलूँगा। जो प्रसन्नता के लिए जीवन में प्रसन्न रहना चाहते हैं वो किस मंत्र का जाप करेंगे? वो करेंगे ओम ऐम फाम नमः, ओम ऐम फाम नमः, ओम ऐम फाम नमः। ठीक है, इसका 21 माला जाप करेंगे आप पहले दिन में। अगर कल कर रहे हैं तो, अगर आप इसी को किसी अमावस्या, आम अमावस्या या फिर पूर्णिमा के दिन करते हैं तो फिर इसको आपको इक्यावन माला का आपको जाप करना होगा। ठीक है, इसके बाद जो स्वर्ग या मुक्ति की प्राप्ति करना चाहते हैं वो ओम ऐम श्रुम नमः का जाप करेंगे। ओम ऐम श्रुम नमः, ओम ऐम श्रुम नमः। और जो जीवन के आखिरी काल में मोक्ष की प्राप्ति करना चाहते हैं वो ओम ऐम प्रेम नमः का जाप करेंगे। ओम ऐम प्रेम नमः, ओम ऐम प्रेम नमः। प्रेम नहीं बोलेंगे पहला पूरा, है ना, ओम ऐम प्रेम नमः। तो ये जाप करने से जो है आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी। ये जो दोनों मंत्र है ये 21 माला ही होगा और हर रोज एक माला का इसके बाद हम लोग जाप करेंगे। दुर्गा पूजा में करेंगे तो गिनती कम होती है, 21 माला की होती है, जो प्रसन्नता वाला जो मंत्र है। जो पूर्णिमा और अमावस्या को इसलिए गिनती ज़्यादा होती है क्योंकि वो ट्रांजिशन पीरियड होता है। जो हमारा शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष होता है ये देवताओं के लिए दिन और रात का समय होता है। ठीक है, तो जब तक हमारा शुक्ल पक्ष चलता है देवताओं के लिए सुबह है, और जब हमारा कृष्ण पक्ष चलता है तो देवताओं के लिए रात का समय होता है। ठीक है ना, इसीलिए इन दोनों मुहूर्त का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है सनातन धर्म में, ये हमारी गणना के हिसाब से होता है। ठीक है ना, तो ये है। इसके अलावा मैं एक मंत्र और सभी के लिए दे देता हूँ, जिनको डर लगता है, जिनको भय लगता है, जिनको लगता है कि घर घर में कुछ विपदा आपदा आ सकती है या काम में कुछ विपदा आपदा आ सकती है, वो रक्षा के लिए एक मंत्र दिन भर जाप कर सकते हैं। क्या है वो मंत्र? ओम ऐम फ्रेम नमः, ओम ऐम फ्रेम नमः, ओम ऐम फ्रेम नमः। एक और ट्रिक बता देता हूं, रक्षा के बदले जिनको धन चाहिए, जो दरिद्र और दुख से परेशान है, वो रोज इस मंत्र का कंटिन्यूस जाप कर सकते हैं। क्या? जहाँ पे फ्रेम लगाया वहां पे हम लगा लेंगे श्रीम, तो ओम ऐम श्रीम नमः। आज के लिए इतना ही।
बीज अक्षरों का बहुत महत्व है, बहुत शुद्धता के साथ इसका आप लोग जाप करेंगे जब भी करेंगे, ठीक है। और माँ भगवती देवी दुर्गा जो है वो बहुत जल्दी प्रसन्न होती है, बहुत जल्दी फल देती है। और आप जिस भाषा में बात करें, जो बीजों की भाषा है, वो भगवती तक जल्दी पहुंचती है, ठीक है। जब शौच काल में होंगे तो जो मंत्र हमने आपको बताया उसमें ओम एम नमः छोड़ देंगे, ठीक है। शौच के पहले तीन दिन कोई जाप नहीं करेंगे, चौथे दिन मन में सिर्फ जाप करेंगे उस बीज का, जैसे फाम श्रुम प्रेम। आज के लिए इतना ही। माँ भगवती देवी दुर्गा और भैरव बाबा आप सभी की जो चिंतन है उससे आपको मुक्ति दे, ऐसी मेरी उनसे प्रार्थना है। आप सभी को आदेश आदेश अलख आदेश।
देवराजसेव्यमानपावनाङ्घ्रिपङ्कजं व्यालयज्ञसूत्रमिन्दुशेखरं कृपाकरम्।